ज़िंदगी अंधेरा है तो तुम इसकी रोशनी हो। ज़िंदगी अंधेरा है तो तुम इसकी रोशनी हो। ज़िंदगी रात है तो तुम चांदनी हो। ज़िंदगी मर्ज़ है तो तुम इसका इलाज हो। ज़िंदगी सवाल है तो तुम इसका जवाब हो। ज़िंदगी दिया है तो तुम इसकी आरती हो। ज़िंदगी भारत है तो तुम इसकी भारती हो। ज़िंदगी जुनून है तो तुम इसका जज्बात हो। ज़िंदगी आहट है तो तुम इसकी आवाज़ हो। ज़िंदगी लफ्ज़ है तो तुम इसका अल्फाज हो। ज़िंदगी ज़मीं है तो तुम इसका आसमान हो। ज़िंदगी कुछ भी है, सिर्फ और सिर्फ तुम महान हो। बहुत गहरी बात और बहुत प्यारी सी बात। अक्सर हम एक मतलब ढूंढने की कोशिश में लगे रहते हैं कि ज़िंदगी का मतलब क्या है, ज़िंदगी का मकसद क्या है, ज़िंदगी का पर्पस क्या है। और ये सवाल का जवाब ढूंढने के लिए हम बहुत से गुरुओं के पास जाते हैं, बहुत अपने बड़ों के पास जाते हैं, स्कॉलर्स के पास जाते हैं, धर्म गुरु के पास जाते हैं, किताबों में ढूंढते हैं और अकॉर्डिंग टू अपने अपने अनुसार सब ज़िंदगी का मतलब बताते हैं कि ज़िंदगी का मतलब है आए हो तो कुछ अपने लिए करो, समाज के लिए करो, कुछ धर्म के लिए करो, विश्वास के लिए करो, पढ़ाई के लिए करो, पैसे के लिए करो, माँ बाप के लिए करो, बहुत सारी चीज़ें। और जितनी चीज़ें बताई जाती हैं मेरे ख्याल से हम उम्मीद करते हैं कि उसमें से 99% या 100% को 100% कह सकते हैं कि पॉजिटिव चीज़ें होती है जो कि हमें वो जिसका पालन करना भी चाहिए। लेकिन सबसे पहले अगर आप ज़िंदगी को ज़रा गौर से समझेंगे, ज़िंदगी की रोशनी को ज़रा गौर से समझेंगे, ज़िंदगी की चाशनी को ज़रा गौर से समझेंगे, ज़िंदगी के हालात को ज़रा गौर से समझेंगे, जज्बात को समझेंगे, ज़िंदगी के आगाज़ को समझेंगे, तो ज़िंदगी में बड़ी गहराई है। अब मैं आपसे एक सवाल करूं और सवाल करने से पहले एक छोटा सा वाक़या भी बता, बताना चाहूँगा आपके साथ। मैं दिल्ली में कनॉट प्लेस पे, अक्सर मैं कनॉट प्लेस की बात करता हूँ क्योंकि मैं वहाँ जाता हूँ, बैठता हूँ। तो मैं वहाँ जाकर एक जगह ऐसे बैठा था, एक इंसान आया, लेट गया एक रेडियो के साथ और वो रेडियो बस बजा रहा है, शाम भी खूब है पास महबूब है, बजा रहा है, कुछ भी गाना चल रहा है, वो अपना झूम रहा है, मस्त है, लेटा हुआ है, कुछ उसे गम नहीं, कोई परवाह नहीं, कोई आगे न पीछे, कोई कुछ नहीं, वो बजा रहा है। फिर मैं कहीं से आ रहा था और न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुंचा और वहाँ से मैं अपने ऑफिस पर आ रहा था। उसी इंसान को, जिस इंसान को मैं कनॉट प्लेस पर देखा हुआ था, वही इंसान वहाँ पे रेडियो बजा रहा है लेट कर रेलवे स्टेशन पे।
फिर मुझे लगा यार वहाँ भी ये इंसान था, यहाँ भी वे इंसान है। फिर अचानक एक बार क्या हुआ कि मैं निज़ामुद्दीन रेलवे स्टेशन पर उतरा और वही इंसान <laughs> वहाँ पे भी वो रेडियो बजा रहा था और लेटा हुआ था। तो मैं उसके हालात से, उसके एक एक्टिविटी से मैंने उसकी ज़िंदगी के जो मतलब को ढूंढा, जो पहचाना, जो समझा, उसकी ज़िंदगी का मतलब सिर्फ था कि ज़िंदगी गुजर जाए, ज़िंदगी यूँ ही गुजर जाए, ना संवरे तो चलेगा, बस ज़िंदगी बस ऐसे सफ़र मेरा कट जाए। तो सफ़र काट रहा था बंदा, रेडियो बजाकर लेटा हुआ, उसकी ज़िंदगी में और आगे पीछे कोई मकसद नहीं है। उसे बंगला, हवेली, IAS, PCS, IPS, ministers, prime ministers नहीं बनना, नहीं बनाना, उसकी ज़िंदगी का कोई मकसद। ज़िंदगी का मतलब क्या है? एक भीख मांगने वाले इंसान से पूछेंगे ज़िंदगी का मतलब क्या है, तो बोलेगा कि भैया हम तो बस यही खाने पीने का जुटा ले, वही मेरी ज़िंदगी का मकसद है। एक पालक, छोटी सी पालक गड्डी बेचने वाले से आप पूछेंगे तो क्या उसकी ज़िंदगी का मतलब बताएगा? वो ज़िंदगी का मतलब बताएगा कि मेरी ज़िंदगी का मकसद और मतलब है कि मेरी ये दो गड्डी पालक बिक जाए और इससे मैं जो है कि दस बीस रुपये पचास रुपये कमा कर अपने घर वापस चला जाऊँ। एक रिक्शे वाले से ज़िंदगी का मतलब पूछेंगे तो रिक्शे वाला ये बताएगा कि ज़िंदगी का मेरे मतलब जो है आज मकसद जो है कि मुझे दो चार सवारी मिल जाए, वो मुझे दस बीस पचास सौ रुपये दे दे और मेरी ज़िंदगी का यही मकसद, आज का मकसद मेरा यही है। ज़िंदगी में एक स्टूडेंट से ज़िंदगी का मकसद और मतलब पूछेंगे तो अगर वो टेंथ में रहेगा तो बोलेगा कि टेंथ का काफ़ी अच्छे नंबर से मैं पास हो जाऊँ, मेरी ज़िंदगी का मकसद यही है। कोई आईएएस के एस्पिरेंट से पूछेंगे ज़िंदगी का मकसद और मतलब क्या है तो बोलेगा कि मैं आईएएस में, आईएएस की परीक्षा में जो है कि अटेम्प्ट में जो है पास हो जाऊँ, प्री में से इंटरव्यू निकाल लूँ, ज़िंदगी का मकसद यह है। कोई लोकसभा इलेक्शन में लड़ने वाले से पूछेंगे तो वो, वो बताएगा ज़िंदगी का मेरे मकसद यह है कि मैं लोकसभा का मेंबर बन के सेवा करूँ और सेवा करूँ या जो भी करूँ, राइट। तो ऐसे ऐसे आप वेरी करेगा ज़िंदगी में, अलग-अलग लोगों से मिलेंगे, अलग-अलग विचार रहेगा, अलग-अलग उनके समाचार रहेंगे, अलग-अलग बातें, अलग-अलग हालात और अलग-अलग जज्बात रहेंगे। सबके अकॉर्डिंग अपनी ज़िंदगी का एक कोई मतलब है और हर इंसान के अकॉर्डिंग ज़िंदगी का मतलब अलग-अलग है। हर इंसान के अकॉर्डिंग, हर इंसान का ज़िंदगी का मतलब एक नहीं होता। कहते हैं ना कि रास्ते तो बहुत है, मंजिल एक है, धड़कने तो बहुत है, दिल एक है। तो वही बात है कि हम ज़िंदगी के मतलब को समझने के लिए बहुत गहराई है इसमें, बहुत प्यार से, बहुत आराम से इसको समझना होगा। और अभी आप एक टीचर से पूछिए तो टीचर की ज़िंदगी का मकसद है कि उसके स्टूडेंट सक्सेसफुल हो जाए। एक माँ बाप से ज़िंदगी का मतलब पूछेंगे तो माँ बाप के पास अगर बाल बच्चे हैं तो बोलेंगे मेरे बाल बच्चे सक्सेसफुल हो जाए, ये ज़िंदगी का उनके मतलब है। एक जो है कि आप बुजुर्ग इंसान से ज़िंदगी का मतलब पूछेंगे तो बोलेंगे मेरे परिवार खुश रहे, मेरे पोते पोती खुश रहें, उनके ज़िंदगी का मकसद हुआ। तो हमेशा ये जो ज़िंदगी का मकसद है ये वैरी करता है अलग अलग लोग। लेकिन वहीं पे सबसे बड़ी बात है कि अगर ज़िंदगी के मतलब में कोई मकसद नहीं होता, कोई पर्पस नहीं होता, तो ज़िंदगी टूट कर और बिखर कर रह जाती है। अक्सर बहुत से लोग हमें स्पीच देने आते हैं, Motivation देने आते हैं और बात बताने आते हैं, ज़िंदगी कुछ नहीं है।
पचास साठ साल की, सत्तर साल की ज़िंदगी है, यूं ही मर जाओगे, फना हो जाओगे, ख़त्म हो जाओगे, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा मत सोचो, ख़त्म करो ज़िंदगी। मतलब वो तो ऐसा बताते हैं, ऐसा समझाते हैं कि भैया सत्तर साल कुछ नहीं होता, कि आपकी ज़िंदगी तो यूं ही जो है टूट जाएगी, बिखर जाएगी। ऐसी स्पीच में हमें नहीं पढ़ना है कि ज़िंदगी का कोई मतलब नहीं। और कुछ लोग उसमें से बहुत लोग ऐसे होते हैं कि ज़िंदगी तुम्हारी बहुत मकसदफुल है, कुछ नहीं करोगे तो मर जाओगे, ये करो, आज से लथेड़ दो, आज से कर दो, आज से वो कर दो, मतलब वो फ्लो में भी हमें नहीं जाना। ज़िंदगी को इतना सीरियस ना लो कि एंग्जाइटी होने लगे, ज़िंदगी को इतना आसान ना लो कि डिप्रेशन में चले जाओ। जो ज़िंदगी दो रास्ते जाते हैं, दो मकसद है, दो मतलब है लोगों को समझाने का। एक इंसान बहुत ज़्यादा जब आपको एक्साइटेड करके समझाता है, आपको बहुत ज़्यादा ओवर टेंस कर देता है, तो आप एंग्जाइटी के शिकार हो जाते हैं ज़िंदगी में। और जो इंसान आपको बहुत ज़्यादा सुस्ती दे जाता है, जो ज़िंदगी के मतलब को कुछ कहता है नहीं, ज़िंदगी तो बेकार है, साठ सत्तर की है, मर जाओगे, तो वहाँ पे ज़िंदगी में आप पूरी तरीके से सुस्त और डिप्रेस्ड और स्ट्रेसफुल हो जाओगे। तो दोनों मामला गलत। ज़िंदगी को कुछ ऐसे लेना है कि ज़िंदगी बड़ी खुश नसीब है, बड़ी खुशकिस्मती वाली है, बड़ी खूबसूरत है, बड़ी इत्मीनान वाली है, सुकून वाली है, लेकिन इसमें ही हमें ज़िंदगी के कुछ मकसद को ढूंढना है कि मुझे मकसद अपना अचीव करना है, मेरी ज़िंदगी का ये भी मतलब है। मेरी ज़िंदगी का मतलब है कि मैं इत्मीनान सुकून में रहूं, लेकिन मैं अपने आप को मेहनत करके आगे भी बढ़ाऊं। अब आप देख लीजिए हालात क्या है कुछ स्टूडेंट्स के या कुछ नौजवान के, कुछ यंग, जैसे हम हम लोग भी उसी कैटेगरी में आते हैं, लेकिन मान लो हम नहीं आते उस कैटेगरी में, कि गए शादी में, वहाँ से एक सिगरेट लिए, धुआं लगाए, एक तो सेल्फी या फोटो खिंचवा के फेसबुक पे डाल दिए, आराम से लाइक्स गिनने का वो बीस कमेंट आ गई, बीस कमेंट आ गई, उनकी ज़िंदगी का मतलब ये है। किसी ने जंगले से और जो है खिड़की से ताक दिया तो उनकी ज़िंदगी का मतलब पूरा हो गया कि अरे भैया ताकी थी आज, देखी थी आज। उनके जो है कि इंस्टाग्राम पे किसी ने जो है कि फॉलो रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर ली, उनकी ज़िंदगी का मकसद पूरा हो गया। उनके बाबू सोना ने कह दिया थाना था लिया, तो उनकी ज़िंदगी का मकसद पूरा हो गया। किसी के यहाँ जो है नाश्ते की दावत मिल गई तो ज़िंदगी का मकसद पूरा हो गया। किसी जो है कि पार्टी में चले गए तो ज़िंदगी का मकसद पूरा हो गया। कभी जो है एक ठो कबड्डी एक ठो क्रिकेट जीत लिए तो ज़िंदगी का मकसद पूरा हो गया। तो ज़िंदगी के मकसद को जो है कि बहुत छोटा करना, बहुत नॉमिनल करना, बहुत बारीक करना, वो हमारा पर्पस नहीं होना चाहिए। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं कि हमने एक तो हमने एक आम का पेड़ लगा लिया। अब एक आम का पेड़ हम लगाएंगे तो उस आम के पेड़ में एक ही तरीके का आम होगा, एक ही तरीके का फल होगा, हम सबको पता है। लेकिन अगर हमने पूरा दो चार बीघे का बागीचा लगा दिया आम का, तो उस आम के बागीचे में अलग अलग कैटेगरी के आम होंगे और जो हम चाहेंगे वो आम हम ले लेंगे, वो आम हम खा लेंगे, तोड़ लेंगे। उसी तरीके से होता है ज़िंदगी के मकसद को बड़ा करना, ज़िंदगी के पर्पस को बड़ा करना, ज़िंदगी के विज़न को बड़ा करना। जितना बड़ा विज़न होगा तो छोटी छोटी चीज़ें ऑटोमेटिक आती जाएगी। जैसे अपना नाश्ता का पूरा फोकस है कि भैया मेरी ज़िंदगी का मकसद, आज का मकसद है कौनो नाश्ता की दावत दे दे।
अब दावत आपके एक ना-, नाश्ते की बनाया आपने, वो दावत चलो आपको मिल भी गई, तो ज़िंदगी का मकसद तो आपका कंप्लीट हो गया। और कंप्लीट जब हो गया तो नाश्ते में तो आप जो है कि पूरी तरीके से सीमित होकर रह गए। लेकिन ज़िंदगी का अगर आपके मकसद ये है कि मैं एक इस लेवल पे जाऊंगा कि लोगों के नाश्ते के लिए मेरे पास वक्त नहीं होगा, तो उस वक्त आपकी अपॉइंटमेंट डायरी में कम से कम सौ लोगों के नाश्ते होंगे और आप ये सोचेंगे कि किसके यहाँ मैं नाश्ता करूँ। ये सबसे बड़ा मकसद, ये बड़े लेवल तय करेंगे तो आपके पास बागीचा होगा आम का, और जिस आम को चाहें आप बहुत प्यार से बहुत आराम से खाएं। मतलब जिस घर में चाहें, जिस दोस्त के यहाँ जाना चाहें, जिस नाश्ते पे आप जाना चाहें, वो नाश्ता आप जाके आराम से कर सकते हैं। तो हमें क्या करना है, ज़िंदगी के मकसद को थोड़ा सा बड़ा करना है। और ज़िंदगी का जो भी मकसद है, ये इंसानियत का हो सकता है, सोशल सर्विस का हो सकता है, पढ़ाई लिखाई का हो सकता है, और बिजनेस का हो सकता है, एंटरप्रेन्योरशिप का हो सकता है, लोगों की भलाई का हो सकता है, एक सोच का हो सकता है, एक Motivation का हो सकता है, एक तालीम का, इल्म का, जुनून का हो सकता है। जो भी, जिस भी मकसद में हम जो है कि लें, उसको बड़ा बनाएं। अब एक छोटा सा पेड़ है, पौधा है, कोई उसके नीचे छाँव लेता है? कभी नहीं लेता। लेकिन वही पेड़ विशाल बन जाता है, बड़ा बन जाता है। वो बरगद का, वो पीपल का पेड़ देखिए कि उसके नीचे जो है कि कम से कम पच्चीस पचास लोग जो है कि बैठकर छाँव लेते हैं। वहाँ पे कभी-कभी पूरे मेहमान खा लेते हैं, बाराती वाले आते हैं तो बैठ जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो पेड़ विशाल है, वो पेड़ बड़ा है, उसका मकसद बड़ा है, उसकी डालें बड़ी है, उसके पत्तियां बड़ी हैं। तो इसका मतलब कि उसके अंदर जो है फल फूल बहुत ज़्यादा लोग सकते हैं। वैसे आपका विज़न, मिशन और आपका जो है कि एक पर्पस बड़ा होगा, तो उस पर्पस के तहत आप बहुत से लोगों को जो है कि सपने, उनके भी उनके सपने, उनके ख्वाबों को जगा सकते हैं। ये ज़िंदगी का मकसद होना चाहिए। लेकिन आज हालात क्या है कि हमारे हमारे मकसद जो पर्पस है ना ज़िंदगी के, वो बहुत छोटे छोटे होकर सिमट गए हैं। हम जो है कि बहुत छोटी छोटी चीज़ों में अपने आप को समेट रहे हैं। आज हमने मान लीजिए एक संविधान का कोई आर्टिकल पढ़ लिया तो हम उतनी में खुश हो गए, लेकिन ये नहीं पता कि चार सौ अड़तालीस आर्टिकल्स हैं अभी तो, और अभी कहना है मुट्ठी भर तौली है ज़मीं, अभी आसमां बाकी है, अभी तो तौली है मुट्ठी भर ज़मीं, अभी आसमां बाकी है, अभी तो सिर्फ एक टेस्ट हुआ है, अभी सारे इम्तिहान बाकी है। तो अभी सारे इम्तिहान बाकी है। That's why open a kind of big umbrella so that आप अपने आप को भी बचाएं बारिश से, धूप से, और अपने साथ चार पांच लोगों को और भी बचाएं। तो ज़िंदगी का कुछ ये मकसद और ये मतलब होना चाहिए। दो तरीके के रास्ते होते हैं, एक तो आपको पॉजिटिव वे में लेके जाता है, आपको निगेटिव वे में लेके जाता है। भैया निगेटिव वे में आप जो है सिगरेट पीजिए, बीड़ी पीजिए, गुटखा खाइए, शराब पीजिए, ये करिए वो करिए, इधर उधर टाइम पास करिए, वेस्ट करिए टाइम को, मतलब ये निगेटिव वे में लेके जा रहा। और जब आपकी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ इंटरटेनमेंट होगा, सिर्फ मौज होगी, सिर्फ मस्ती होगी, सिर्फ आपको ये निगेटिव जोन में जाने का मकसद ज़िंदगी का पर्पस होगा, तो आपका जो रिजल्ट निकल कर आएगा, जो आपका बागीचे का फूल खिलेगा, वो फूल नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ कांटा खिलेगा। और जब आपका ज़िंदगी का मकसद होगा कि अभी से मैं ये तय करता हूं कि मैं अपने आप को पॉजिटिव वे में लेके जाऊंगा, कुछ भी हो जाए, come what may, at any how, at any cost, मैं ये अपने आप से वादा करता हूँ कि भैया मैं कुछ भी करूँगा पॉजिटिव करूँगा, रिजल्ट मिले या ना मिले, परिणाम मिले या ना मिले, पैसा मिले या ना मिले, ये मिले या ना मिले, बंगला बन रहा है या नहीं बन रहा है, बट मैं जो भी काम करूंगा, मेरी ज़िंदगी का मकसद बहुत बड़ा है, मेरे पास छतरी बहुत बड़ी है और मैं इसी वे में पॉजिटिव में काम करता रहूँगा, काम करता रहूँगा, कंसिस्टेंटली काम करता रहूँगा और एक दिन मेरी ज़िंदगी पूरी तरीके से बदल जाएगी, निखर जाएगी, संवर जाएगी। ये मेरी ज़िंदगी का एक मकसद होना चाहिए और सभी की ज़िंदगी का एक पर्पस ज़रूर होना चाहिए, मतलब ज़रूर होना चाहिए। अगर आपकी ज़िंदगी का कोई मतलब नहीं है, आपके वक्त की कोई वैल्यू नहीं है, तो आपके वक्त को भी कोई वक्त में अपने वक्त में शामिल करके आपके वक्त को चुरा लेगा। आपके दिन का अगर कोई पर्पस नहीं है तो कोई आपके दिन को अपने दिन में शामिल करके आपका दिन पूरी तरीके से बर्बाद कर देगा। जैसे कि आपको कहीं बैठाया लेके चला गया, आपको कहीं भी बुला के बैठा दिया, आपसे कोई भी कुछ भी करवा दिया, आप जो है कि आप, क्योंकि आपका मकसद नहीं है। प्रॉब्लम ये नहीं कि आप, प्रॉब्लम ये है कि आपकी ज़िंदगी का मकसद नहीं है। तो इसलिए एक मकसद ढूंढिए और मकसद को धीरे धीरे उसको बड़ा करिए और उस बड़े मकसद के तहत काम करिए। ज़िंदगी <clears throat> फूल है, आप इसकी खुशबू हैं। ज़िंदगी इत्र है, आप इसकी खुशबू हैं। ज़िंदगी सुकून है, आप इसके इत्मीनान और चैन हैं। ज़िंदगी एक किताब है, आप इसके ज्ञान हैं। ज़िंदगी ज़मीन है, आप इसके आसमान हैं। और ज़िंदगी बहुत कुछ है और आप इसके सब कुछ हैं। Thank you very much.